कैसे हैं आप सभी लोग, एक बार फिर से स्वागत है आपका हमारे YouTube channel study with yogesh में। आज आपका करंट अफेयर का अगला सेशन है और क्योंकि मैंने आपसे कहा था कि करंट अफेयर अगर हम टुकड़े टुकड़ों में देखते रहें, यानी अचानक से लास्ट टाइम पे बर्डन न लेके बीच बीच में अगर हम इसको देखते रहें तो बाद में एग्जाम टाइम पे बहुत ज़्यादा दिक्कत नहीं होगी। क्योंकि जुलाई में अगर आपका एग्ज़ाम होता है वीडियो वीडियो वाला तो आपका लगभग 15 जून यानी 10 से 15 जून तक लास्ट करंट अफेयर आपको देख के जानी चाहिए। क्योंकि आजकल थोड़ा सा जैसे यूपीपीएससी ने लेटेस्ट करंट अफेयर को ज़्यादा फोकस किया, यानी जो बहुत क्लोज करंट अफेयर जिसको हम कहते हैं क्लोज कॉल, यानी 15-20 दिन पहले की करंट अफेयर पूछी, उसी प्रकार से हो सकता है कि यूकेपीएससी ने भी कुछ सीख ली हो, कुछ उस तरीके के उनके दिमाग में भी चीज़ें आ रही हो कि यार हम करंट अफेयर थोड़ा जल्दी पूछ, मतलब ज़्यादा दूर का ना पूछ के पास पास का ही पूछें, ठीक है। इसी वजह से बीच बीच में करंट अफेयर की क्लासेस देखना बहुत ज़रूरी है, ठीक है। देखिए पहला क्वेश्चन लिखा है बच्चों, तो हाल ही में यूपीएससी के नए चेयरमैन कौन बने हैं? क्योंकि यूपीएससी संघ लोक सेवा आयोग भारतीय जो सर्विसेज है, इंडियन ऑल इंडिया सर्विसेज या इस टाइप के जो एग्जाम होते हैं, बड़े केंद्र सरकार के एग्जाम जो होते हैं उनको कराने वाली सबसे बड़ी संवैधानिक संस्था है। तो यूपीएससी के नए चेयरमैन बने हैं बच्चों मनोज सोनी, ठीक है। यूपीएससी के नए चेयरमैन लिखो, नए चेयरमैन, ठीक है, ये बने हैं मनोज सोनी, मनोज सोनी, ठीक, ये बने बच्चों यूपीएससी के नए चेयरमैन, ठीक है। तो अगर क्वेश्चन आता है कि यूपीएससी के नए चेयरमैन हाल ही में कौन बने हैं, तो मनोज सोनी जी क्या बने हैं यूपीएससी के नए चेयरमैन। इसी प्रकार से सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन के नए चेयरमैन लिखूं, सेंट्रल ब्यूरो इन्वेस्टिगेशन यानी सीबीआई जो है ना, इसके नए चेयरमैन बने बच्चों प्रवीण सूद, ठीक है। सीबीआई के चेयरमैन कौन बने हैं? हालांकि मैं ये जानता हूं ये क्वेश्चन आने से रहे, ठीक है, बट मन मानता नहीं है यार कि कहीं आ गया, क्या पता एग्जामिनेशन हॉल में किसके दिमाग में, एग्जाम पेपर सेट करते समय किसके दिमाग में क्या आया। तो जो चेयरमैन बने हैं प्रवीण सूद जी बने हैं, ठीक है, लिखो प्रवीण सूद। तो यूपीएससी के पूछता है मनोज सैनी, सीबीआई के पूछता है प्रवीण सूद, ठीक है। इसी तरीके से एक जो क्वेश्चन है ये आ सकता है, इंपॉर्टेंट कर देना, राष्ट्रीय, ये स्टार कर देना, ठीक है। वो दो स्टार क्वेश्चन नहीं है, वो बस हवा हवा वाले हैं, पहले बता देना हूँ। राष्ट्रीय होम्योपैथिक सम्मेलन, राष्ट्रीय होम्योपैथिक सम्मेलन, ठीक है। होम्योपैथिक दवाइयाँ होती है ना, जैसे आयुर्वेद है, एलोपैथ है, ऐसे एक होम्योपैथ भी होता है, यूनानी जो चिकित्सा पद्धति है ना उससे संबंधित होता है। तो राष्ट्रीय होम्योपैथिक सम्मेलन जिसको होमोकॉन 2023 कहा गया है, ठीक है, होमोकॉन 2023, होमोकान 2023 कहा गया जिसको। इसका आयोजन कहाँ पे किया गया बच्चों? उत्तराखंड में। इस बार कहाँ हुआ इसका आयोजन? उत्तराखंड में, देहरादून में, ठीक है, उत्तराखंड। और उत्तराखंड में भी कहाँ इसका आयोजन किया गया? <clears throat> देहरादून में, ठीक है। तो अभी तक देखो स्टार क्वेश्चन सिर्फ ये है, राष्ट्रीय होम्योपैथिक सम्मेलन होमोकॉन 2023 कहाँ पर आयोजित किया गया? उत्तराखंड देहरादून में। बाकी चेयरमैन वेयरमैन कम पूछता है क्वेश्चन, ठीक है, पूछ लिया तो फिर देख लेना, इसीलिए मैं करा देता हूँ। अगला लिखो, संचार साथी पोर्टल, एक पोर्टल शुरू किया गया है दूरसंचार मंत्रालय द्वारा, संचार साथी पोर्टल। ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन नहीं है, ये सिर्फ वही हवाओं में एक बार देख के जाओ, कहीं सुना है टाइप का होता नहीं एग्जामिनेशन हॉल पे, यार ये कहीं सुना टाइप का लग रहा है, इसका आंसर यही होगा, ऐसा वाला क्वेश्चन है, ठीक है। इसके अलावा, इस क्वेश्चन के अलावा बाकी क्वेश्चन उसी टाइप के हैं। तो संचार साथी पोर्टल, पोर्टल एक शुरू किया गया बच्चों दूरसंचार मंत्रालय द्वारा। जैसे किसी का फोन खो जाता है या कोई फोन चोरी हो जाता है तो उस फोन को ब्लॉक और ट्रैक करने के लिए, ठीक है, लिखो फोन चोरी ऑब्लिक खोने पर उसे ब्लॉक अथवा ट्रैक करने हेतु, ठीक है, अथवा ट्रैक हेतु एक पोर्टल शुरू किया गया है जिसका नाम है संचार साथी पोर्टल, ठीक है। ये दूरसंचार मंत्रालय ने इसको शुरू किया है। अगला लिखो, अगला बच्चों एक नया क्वेश्चन इंपॉर्टेंट है, ट्विटर की नई सीईओ, ठीक है, ट्विटर को पहली महिला सीईओ मिली है, ये कौन है? ट्विटर की पहली महिला सीईओ लिखो, पहली महिला सीईओ, चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर, ठीक है, मुख्य कार्यकारिणी अधिकारी जो हैं वो बनी है बच्चों कौन? लिंडा याकारिनो, ठीक है। इनको पहली जो है महिला लिंडा याकारिनो, इनको पहली महिला सीईओ बनने का क्या मिला है, वहां पे मौका मिला है लिंडा याकारिनो को। ट्विटर की पहली महिला क्या है बच्चों, ये सीईओ है, ठीक है। अगला लिखो, तेरहवीं हॉकी इंडिया सब जूनियर महिला राष्ट्रीय चैंपियनशिप का खिताब किसने जीता? हरियाणा ने, ठीक है। लिखो तेरहवीं सब जूनियर महिला हॉकी का खिताब किस राज्य ने जीता? हरियाणा ने। अभी तक देखो कितने क्वेश्चन है, one two three four five six, एक ही क्वेश्चन सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है, बाकी हवा वाले हैं, ठीक है, हवा हवाई ठीक। अगला लिखो, अब देखो भारत क्या करने वाला है बच्चों, यूरोपीय संघ जो है, यूरोपियन यूनियन है, उसके साथ एक मंत्री स्तरीय सम्मेलन है, जिसमें मंत्री स्तरीय का मतलब क्या होता है, जिस चीज से संबंधित मीटिंग होगी उस विभाग का मंत्री, और यूरोपीय यूनियन में उस चीज का मंत्री, उसको बोलते हैं मंत्री स्तरीय सम्मेलन। आपने नाम सुने होंगे ना, मंत्री स्तरीय सम्मेलन, राष्ट्राध्यक्ष, राष्ट्र प्रमुख, शिखर सम्मेलन। जब कहीं ऐसा आता है ना कि इसका शिखर सम्मेलन यहाँ, शिखर सम्मेलन में क्या हुआ, शिखर सम्मेलन का मतलब होता है उस राष्ट्र का जो राष्ट्राध्यक्ष होगा, जो टॉप पर्सन होगा, वो उस मीटिंग में क्या लेगा, भाग लेगा, इसको बोलते हैं शिखर सम्मेलन। एक होता है मंत्री स्तरीय सम्मेलन। मंत्री स्तरीय सम्मेलन किसको बोलते हैं, जब उस चीज का मंत्री जो आपका मतलब जो मीटिंग होनी है उस चीज का मंत्री जहां पर भाग लेगा उसको बोलते हैं मंत्री स्तरीय सम्मेलन, ठीक है। तो आपने क्वेश्चन क्या लिखना है इसमें लिखो, भारत यूरोपीय संघ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद की पहली मंत्री स्तरीय सम्मेलन। भारत व यूरोपीय संघ को ईयू लिख दिया मैंने, ठीक है, यूरोपियन यूनियन। भारत व यूरोपीय संघ की, यूरोपीय संघ व्यापार और प्रौद्योगिकी परिषद की पहली व्यापार व प्रौद्योगिकी परिषद की पहली मंत्री स्तरीय बैठक या मंत्री स्तरीय सम्मेलन, जो जहां भी लिखोगे वो लिखो ब्रुसेल्स में होने वाली बच्चों, ठीक है, ब्रुसेल्स में होनी है, बेल्जियम की राजधानी ब्रुसेल्स कर दो इसको, ठीक है। तो ये ब्रुसेल्स लिख लो। अगला देखना, ठीक है। अब हाल ही में बच्चों वाणिज्य मंत्रालय ने एक डेटा निकाल रखा है, भारत के टॉप थ्री निर्यातक देश। अगला लिखो, भारत के टॉप थ्री निर्यातक देश, मतलब भारत सबसे ज्यादा निर्यात किन देशों को करता है, ठीक है, निर्यातक देश सबसे ज्यादा करता है बच्चों यूएसए को, यूनाइटेड स्टेट ऑफ अमेरिका को, ठीक है। उसके बाद करता है बच्चों यूएई को, यूनाइटेड अरब अमीरात, ठीक है। तीसरा जो करता है अपने आप में नीदरलैंड को। तो ये जो आया है कि भारत का सबसे बड़ा तीसरा निर्यातक देश कौन सा बन गया है, वो बना है नीदरलैंड, ठीक है। तो इसको ध्यान रखना आप, नीदरलैंड जो है तीसरा सबसे बड़ा क्या बन गया, भारत का निर्यातक देश बन गया, यानी भारत अपना सामान इन देशों को सबसे ज्यादा भेजता है। अगला लिखो, भारत का वह एयरपोर्ट जहां देश का पहला रीडिंग लाउंज ओपन किया गया है, ठीक है। लिखो भारत का पहला एयरपोर्ट, भारत का पहला एयरपोर्ट जहां रीडिंग लाउंज मतलब किताबें होंगी बच्चों वहां पे, ठीक है। तो वहां पे क्या लिखोगे, रीडिंग लाउंज ओपन किया गया है, जहां ओपन किया गया। ये है बच्चों लाल बहादुर शास्त्री एलबीएस, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री जो अपने आप में एयरपोर्ट है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाराणसी में, तो लिखो लाल बहादुर शास्त्री इंटरनेशनल एयरपोर्ट वाराणसी, में भारत का पहला रीडिंग लाउंज लॉन्च किया गया है। यहाँ पे क्या होंगे, आपको किताबें, लाइब्रेरी वगैरह सब टाइप की चीज़ें मिल जाएंगी, ठीक है। अगला लिखो गुच्ची, जो कि एक फैशन ब्रांड के ने किसे ग्लोबल एम्बेसडर अपना नियुक्त किया है, ठीक है। कि ये एक अपने आप में कंपनी, इसके कपड़े वगैरह भी देखे होंगे आपने। लिखो द्वारा अपना, गुच्ची द्वारा अपना ग्लोबल फैशन ब्रांड एम्बेसडर, ठीक है, ये किया है बच्चों आलिया भट्ट को। आलिया भट्ट क्या बनी है इसकी ब्रांड एम्बेसडर बनी है, क्या किसका, गुच्ची की, ठीक। अगला लिखना है आपको दोहा डायमंड कप लीग किसके द्वारा जीता गया, मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना, जुबलिन थ्रो, ठीक है। दोहा डायमंड कप लीग ये किसके द्वारा जीता गया बच्चों, दोहा डायमंड कप लीग ये जीता गया है अपने आप में नीरज चोपड़ा, ठीक है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन कर देना, नीरज चोपड़ा के द्वारा क्या जीता गया, दोहा डायमंड कप लीग का खिताब जीता गया, ठीक है। ये भी आपको आना चाहिए। अगला लिखो सिंतवे बंदरगाह का हाल ही में उद्घाटन हुआ है बच्चों, ये किन दो देशों की भागीदारी से बना है, लिखो, ये मोस्ट इंपोर्टेंट कर देना इसको, सिंतवे बंदरगाह, ठीक है। ये बच्चों भारत ने म्यांमार की सहायता से, बेसिकली म्यांमार के पास है, तो सिंतवे बंदरगाह लिखो म्यांमार व भारत द्वारा उद्घाटन किया गया इसका, ठीक है, द्वारा उद्घाटन लिखो या इनके द्वारा ये संचालित होगा, मतलब ये दोनों के सहयोग से बनाया है सिंतवे बंदरगाह, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला लिखो पुलित्जर अवार्ड इस बार किसको दिया गया है, जो ये क्वेश्चन में ये पूछा जाता है, ठीक है, पत्रकारिता वगैरह के क्षेत्र में। लिखो पुलित्जर अवार्ड, पुलिंजर जिसको बोलते हो आप, पुलित्जर अवार्ड 2023 ये मिला है बच्चों, एक न्यूज़पेपर है उसका नाम है एसोसिएटेड प्रेस, ठीक है, एसोसिएटेड प्रेस, एसोसिएटेड प्रेस। इसने क्या किया था, रूस यू, यूक्रेन युद्ध के दौरान वहाँ के जो कंडीशन है उसको कवरेज दी थी और उसी वीरता के लिए इसको क्या मिला है, पुलित्जर अवार्ड 2023 एसोसिएटेड प्रेस को दिया गया है, ठीक है। अगला लिखो राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस किस तिथि को मनाया जाता है, यानी नेशनल टेक्नोलॉजी डे लिख लो, नेशनल टेक्नोलॉजी डे, ठीक है, नेशनल टेक्नोलॉजी डे राष्ट्रीय प्रौद्योगिकी दिवस मनाया जाता है बच्चों 11 मई को मनाया जाता है, ये भी आप लोग क्या रखोगे, ध्यान में रखोगे, ठीक है। अगला लिखो इथेनॉल के उत्पादन में कौन सा राज्य प्रथम स्थान पर आया है, इथेनॉल उत्पादन में प्रथम ये आया है बच्चों इथेनॉल के उत्पादन में प्रथम यूपी, उत्तर प्रदेश जो है इथेनॉल के उत्पादन में प्रथम स्थान पे आया है। अगला लिखना है आपको, स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण टू के तहत कौन सा राज्य 2.0 के तहत कौन सा राज्य शत प्रतिशत खुले में शौच मुक्त मतलब ग्रामीण वाला पहला राज्य बन गया है, तेलंगाना। ठीक है, लिखो एक लिखो स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के तहत, ठीक है, स्वच्छ भारत मिशन 2.0 के तहत ऐसे लिखो, या तो स्वच्छ भारत मिशन, मैं बताता हूँ कैसे लिखोगे, ठीक है, स्वच्छ भारत मिशन, इसके आगे इसी तरीके से आप लोग लिखो, क्या लिखोगे, ग्रामीण चरण 2. पॉइंट, स्वच्छ भारत मिशन ऐसे लिखो, ग्रामीण चरण 2.0, ठीक है, सेकेंड स्टेज में 100% यानी शत प्रतिशत ओडीएफ प्लस घोषित हुआ है। ओडीएफ मतलब खुले में शौच मुक्त, ओडीएफ प्लस घोषित, ठीक है, ये कौन हुआ है, तेलंगाना। तेलंगाना राज्य को शत प्रतिशत ओडीएफ प्लस फ्री यानी खुले में शौच मुक्त घोषित किया गया स्वच्छ भारत मिशन ग्रामीण चरण 2.0 के तहत, ठीक है। अगला लिखो, वैश्विक आयुर्वेद का पांचवा सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? वैश्विक आयुर्वेद का पांचवा सम्मेलन, ठीक है, ये वैश्विक आयुर्वेद का जो पांचवा सम्मेलन होगा बच्चों, ये कहाँ पर आयोजित किया जाएगा? ये किया जाएगा तिरुवनंतपुरम, मतलब अपने आप को तमिलनाडु में, ठीक है, लिखो नहीं सॉरी केरला, तिरुपुरम, तिरुवनंतपुरम में इसका क्या किया जाएगा, आयोजन किया जाएगा। ये अभी नहीं है, ठीक है, इसको ध्यान रखना, ये दिसंबर 2023 में होगा, ये एडवांस लेवल में मैंने आपको बता दिया, ये तिरुवनंतपुरम में इसका आयोजन किया जाएगा। अगला लिखो, किसे यूनेस्को के सांस्कृतिक धरोहर के रूप में शामिल करने की सिफारिश की गई है, ठीक है, लिखो हाल ही में किसे, हो सकता है शामिल हो जाए, ठीक है, यूनेस्को के सांस्कृतिक धरोहर में शामिल करने की सिफारिश, हुआ नहीं है, ठीक है, हो जाएगा वैसे। ये है बच्चों किसको, शांति निकेतन वेस्ट बंगाल, शांति निकेतन ब्रैकेट में लिखो वेस्ट बंगाल, पश्चिम बंगाल में शांति निकेतन है, इसको यूनेस्को के विश्व धरोहर में शामिल करने की बात चली है, ठीक है। अगला लिखो, भारत ने किस वर्ष से जलवायु के क्षेत्र में, मतलब कार्बन इमिशन को कम करना या इससे संबंधित जलवायु परिवर्तन, तो जो अंतर्राष्ट्रीय जो नागरिक उड्डयन यानी नेशनल इंटरनेशनल एविएशन जो होता है, सिविल एविएशन, उस संगठन में भागीदारी करने की बात कही है, ठीक है, 2027 से। लिखो भारत ने किस वर्ष से भारत ने किस वर्ष से, ठीक है, जलवायु परिवर्तन के मद्देनजर या जलवायु परिवर्तन के दृष्टिगत, जलवायु परिवर्तन के दृष्टिगत, ठीक है, मतलब भारत ये कहना चाह रहा है कि मैं भी अपनी भागीदारी निभाऊंगा इमिशन को कम करने में इस क्षेत्र में पर्टिकुलर, ठीक है, के दृष्टिगत अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन में शामिल होने की बात कही है। अंतर्राष्ट्रीय यानी international civil aviation organisation ICAO में शामिल की बात कही है, ठीक है, यानी इंटरनेशनल सिविल एविएशन ऑर्गेनाइजेशन अंतर्राष्ट्रीय नागरिक उड्डयन संगठन में शामिल होने की बात की घोषणा लिख दो 2027 से। भारत कह रहा है कि 2027 से मैं भी इसमें शामिल होऊंगा और इस क्षेत्र में जो इमिशन हो रहा है उसको कम करने में भागीदारी निभाऊंगा, ठीक है। अगला लिखो, भारत का पहला केबल स्टेट रेल ब्रिज कहां पर बना है? ये बना है बच्चों अंजनी अंजीखेड़ा में, अंजीखेड़ा ब्रिज बोलते हैं जम्मू कश्मीर में, ठीक है। देखो भारत का पहला, भारत का पहला लिखो केबल स्टेट रेल ब्रिज, ठीक है, ये जम्मू कश्मीर में है, ठीक है। लिखो cable stayed rail bridge, state rail bridge ये बचा बच्चों अंजी खेड़ा में, ठीक है, अंजी खेड़ा, और ये कहाँ पड़ता है? जे एंड के के पास, ठीक है। ये इसको चेक कर लेना है क्या है, केबल से किस तरीके से इस ब्रिज को अटकाया हुआ है, कैसे केबल के थ्रू ये कनेक्ट किया गया है, मतलब एक तार वगैरह से इसको बांध रखे होंगे ऊपर, वहाँ हवा में बनाया गया है, ठीक है। केबल स्टेट रेल ब्रिज जो है एनजी खेड़ा में इसको बनाया गया, चेक कर लेना है क्या है। अगला लिखो, जो नमो यानी Namo medical education and research institute का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? लिखो नमो मेडिकल, मतलब ये कि चिकित्सा शिक्षा एंड रिसर्च इंस्टीट्यूट, ठीक है, मेडिकल चिकित्सा शिक्षा, medical education and research institute, research institute ये कहाँ पर बना है बच्चों? दादरा एवं नागर नागर हवेली में इसको उद्घाटन किया है। सिलवासा, ब्रैकेट में लिखना है दादरा एवं नागर हवेली, दादरा एवं नागर हवेली, ठीक है, सिलवासा ब्रैकेट में लिखो दादर एंड नागर हवेली में, ठीक है, आप समझ जाना उसको। सिलवासा में Namo medical education and research institute का क्या किया गया है, उद्घाटन किया गया है, ठीक है। अगला लिखो, national technology centre for port, जो एक टेक्नोलॉजी सेंटर खोला गया, पोर्ट होते हैं, वाटरवे होते हैं, और इसके अलावा जो कोस्टल इलाके होते हैं, यानी जो तटीय इलाके होते हैं या बंदरगाह है या वाटरवे होता है, समुद्री रास्ता होता है, इसके लिए सेंटर खोला गया हाल ही में। तो लिखो नेशनल टेक्नोलॉजी सेंटर फॉर, पूरा लिखना आप, ठीक है, national technology centre for ports, waterway और कोस्टल, कोस्टल इलाके जो होता है, कोस्ट का उद्घाटन कहाँ पे किया गया है, ठीक है, पोर्ट, वाटरवे एंड कोस्ट का उद्घाटन ये किया गया बच्चों मद्रास में, ठीक है। मद्रास कहाँ पड़ता है? तमिलनाडु। याद रखना इस क्वेश्चन को। National technology centre for ports waterway and coast, यानी कोस्टल इलाके जो होते हैं, तटीय इलाके, ठीक है, इसका उद्घाटन मद्रास में। और लास्ट क्वेश्चन लिखो, भारत का पहला three D printed post office का उद्घाटन कहाँ किया गया है? बेंगलोर में, ठीक है। लिखो, भारत का पहला, भारत का प्रथम थ्री डी प्रिंटेड, ठीक है, यानी थ्री डी प्रिंटेड जो होता है अपने आप में, तो क्या लिखोगे? भारत का पहला three D printed post office का उद्घाटन कहां पर किया गया है, ठीक है, पोस्ट ऑफिस ये किया गया बच्चों बेंगलोर में, बेंगलोर में इसका क्या किया गया? उद्घाटन किया गया, ठीक है। ये था अभी लेटेस्ट जो करंट अफेयर है, कुछ क्वेश्चन करंट अफेयर के, क्योंकि आपको मैंने पहले कहा कि एग्जाम में एक साथ बर्डन ना आए, इसलिए थोड़ा थोड़ा हम लोग इसको चेक करते रहेंगे, ठीक है। आप लोग इसको रिवाइज करना, बहुत ज़्यादा लेंदी है नहीं वीडियो, बहुत ईजिली आप लोग इसको रिवाइज कर लेंगे। फिर मिलता है अगले सेशन पर, अपना ध्यान रखिएगा। Thank you.